वीदा पीपल हम भारत के लोग जब हम ये बताते हैं कि हम सब लोग समण संग में हैं और हम इखटा हो रहे हैं अपने वैलफिर के लिए अपने कल्यान के लिए बहुत सारे नए लोग ये पूछते हैं इखटा हो के क्या करोगे आप धार्मिक कोई भहत बड़ा धम का गुरूप बनाओगे या सत्ता का राजनीती का कोई गुरूप बनाओगे या कोई और आपकी मन्चा है कोई और आपकी इक्षा है दरसल उनका सोचना काफी हट तक और उनका पूछना काफी हट तक उनके मुताबिक सही है क्योंकि आधिकतर जितने भी गुरुप बने हैं छोटे छोटे गुरुप या बड़े गुरुप सो लोगों के या दो सो लोगों के या पान सो लोगों के या हजाल लोगों के या बहुत ज़्यादा किसी ने कोई गुरुप बनाया होगा पूरे भारत में चाए वो धमिक है चाए वो सामाजिक है चाए वो राजितिक है चाए वो दलबल सेरा संठन लोग जिलड़कों के हैं अन्रेश्टर्ड की तो बात ही अलग हैं तो वो लोग अधितर लोग जितने भी हैं या तो वो धम की अनुसार गए हैं राजनीती प्राप्त करने के लिए या सीधे राजनीती में आये हैं या सामाजिक काम करते करते राजनीती में आये हैं लगबग सभी लोगों का यही इत इत्यास है। इसलिए जो लोग पूछते हैं वो पुराने इत्यास को देखके पूछते हैं कि वीदा पीपल क्या करेगा, क्या राजनीती में जाएगा, क्या धमके अनुसार राजनीती में जाएगा, या सामाजिक काम करके राजनीती में जाएगा, उनका एक ही मत्तब होता ह कि सत्ता राजिती में जाएगा या नहीं बहुत वार ये इसपष्ट किया गया है मैं फिर आपको इसपष्ट कर दूँ कि वीदा पीपल एक संग है हम भारत के लोग एक संग है पहले समझें कि समण संग और संग जिसको हम बोल रहे हैं वो है क्या संग जो होता है वो जितने भी लोग होते हैं उनका समू होता है उस तरह के यानि कि भारत और भारत के बाहर जितने भी समण लोग हैं ये उनका संग है उनका समू है तो सारा का सारा समू सभी काम करता है जैसे कि परिवार के अंदर जो लोग होते है कोई उसमें student होता है कोई उसमें दुकान पे बैठता है कोई खेत में जा जाता है कोई सरकारी नौकर होता है कोई उसमें नेता होता है कोई परिवार या रिजदार के अंदर कोई कार का मालिक होता है कोई factory का मालिक होता है कोई taxi driver होता है कोई बेरोजगार होता है, कोई प्रतारित होता है, कोई प्रतारित करने वाला होता है तो सब तरह के जो लोग और परिवार हैं, समण संग में सब तरह के लोग आते हैं इसलिए समण संग किसी special stream में या special किसी धारा में नहीं जा रहा है वो सारी धाराएं समण संग के अंदर है जितने भी लोग हैं वो अलग-अलग काम करते हैं वो सब उसका हिस्सा है समण संग ये नहीं कहता कि एक इस्पेसल धारा में जाना है वो ये कहता है कि आप कहीं भी रहें कैसे भी रहें सामको जैसे परिवार के लोग घर आते हैं वैसे ही सारे लोग समण संग में आते हैं वहीं अपना दुख सुबाड़ते हैं वहीं एक दूसरे से मिलते हैं वहीं एक दूसरे से बातचित करते हैं वो अलग-लग कुछ भी काम कर सकते हैं के लिए सुथमता है समर संग संग जो होता है वो कभी एक खास तरह несколько कारिक्रम को नहीं लगा या संग संग इसके अंदर पहले से ही विद्वान होती है तो संग बनता है इसनिफे कोई भी आदमी सोचता है कि सैंगे या नहीं जाएंगे तो समर परिवार में, जो लोग सक्ता में जाना चाहते हैं, या जो लोग हैं सक्ता में, या जो अलगलग पार्टियों में हैं, वो रहें, अपना काम करते रहें, मगर साम को वो सारे के सारे जैसे घर आते हैं, वैसे ही, सबी लोग पूरी जिंदगी स्रमण संग के परिवार के हिस्स रहेंगे, चाहें वो चाहें, चाहें वो ना चाहें, वो उसके मेंबर हमेसा से रहेंगे, चाहें वो देश में हैं, चाहें गरीब हैं, चाहें वो अमीर हैं, चाहें वो इस्टुडेंट हैं, चाहें वो महिला हैं, चाहें छोटे बच्चे हैं, चाहें बड़े बच्चे हैं, चाएं दूद पीता बच्चा है जो समर संग में पैदा हुआ है वो समर संग का बच्चा और जो बुड़ा भी हो गया है वो समर संग का बुड़ा है यही संग होता है और यही संग बुद्ने बाग में उपासक संग और उपासी का संग बिकुनी संग और बिकु संग में बनाया जिसके वाकाइदा नियम भी है धन्यवाद बिकुनी संग में बनाया जिसके वाकाइदा नियम भी है बिकुनी संग में बनाया जिसके वाकाइदा नियम भी है बिकुनी संग में बनाया जिसके वाकाइदा नियम भी है बिकुनी संग में बनाया है झाल